Hello everyone, welcome to EnggETCE POINT। इस वीडियो में माइक्रोफोन के बारे में पढ़ेंगे। तो माइक्रोफोन क्या है? एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस है जो क्या करता है, साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। Microphone is an electrical device required for the transformation of sound energy into corresponding electrical energy. Means ऐसे बोले हम लोग, माइक्रोफोन क्या है, एक ट्रांसड्यूसर है, एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस है जो क्या करता है, साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, they are widely use in the field of acoustical engineering. Acoustic मतलब साउंड से ही रिलेटेड हो गया, मीन्स साउंड इंजीनियरिंग के क्षेत्र में इसका यूज करते हैं माइक्रोफोन का। It is a kind of transducer. Microphone क्या है, एक तरह का ट्रांसड्यूसर है जो क्या करता है, साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। जो भी माइक आप देखते हैं वो क्या है, माइक्रोफोन है। उसका क्या काम है, आप जो बोलते हैं उसको वह क्या, क्या करता है, कन्वर्ट कर देता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। नेक्स्ट है types of microphone. Types of microphone, तो माइक्रोफोन जो है डिफरेंट सारा टाइप्स का होता है, जैसे कि carbon microphone, capacitance microphone, moving coil microphone, piezo electric microphone. तो ये आपका हो गया different types of microphone. One by one करके हम लोग सभी को पढ़ेंगे। पहला है कार्बन माइक्रोफोन। तो देखिए कार्बन माइक्रोफोन क्या होता है। The carbon microphone is invented by D E Hughes. D E Hughes के द्वारा जो है कार्बन माइक्रोफोन का इन्वेंट किया गया था, खोज किया गया था। It is the first microphone comes into practical existence. ये पहला माइक्रोफोन है कार्बन माइक्रोफोन जो क्या हुआ था, यूज में आया था, प्रैक्टिकल यूज में आया था, जिसका हम लोग यूज करना शुरू किए थे। ठीक है, the carbon microphone is the direct prototype of today's microphone. Carbon microphone जो है ये डायरेक्ट प्रोटोटाइप है। प्रोटोटाइप मतलब होता है मूल, मूल या ओरिजिनल। ठीक है, आज का जो माइक्रोफोन है उसका प्रोटोटाइप है carbon microphone. And was critical in the development of telephony. और इसका यूज जो है किस इंडस्ट्री में किया जाता है, कहाँ यूज किया जाता है, तो टेलीफोन में किया जाता है, ब्रॉडकास्टिंग के लिए किया जाता है, और, अ, and the recording industries, recording industries में यूज किया जाता है। ठीक है, साउंड को रिकॉर्ड करने के लिए टेलीफोन में यूज किया जाता है, ब्रॉडकास्टिंग के लिए कार्बन माइक्रोफोन का यूज किया जाता है। It works on the principle of varying the density of carbon particles in proportional to the variable pressure developed by sound wave. ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है? कार्बन माइक्रोफोन जो है किस प्रिंसिपल पे काम करता है? Varying the density of carbon particles. Carbon particle का जो है डेंसिटी जो होगा कार्बन पार्टिकल का, अ, वो वेरी करेगा किसके प्रोपोर्शनल में? टू द वेरिएबल प्रेशर। जो प्रेशर डेवलप्ड होगा उसके कंपैरिजन में वो क्या होगा, कार्बन पार्टिकल का जो डेंसिटी है वो वेरी करेगा developed by sound wave. Sound wave के कारण के, के द्वारा जो है जो वेरिएबल प्रेशर डेवलप्ड होगा उसके प्रोपोर्शनल में क्या वेरी करेगा, कार्बन पार्टिकल का डेंसिटी।
देखिए इसमें क्या-क्या होता है। It consist of DC source. Carbon microphone में क्या-क्या होता है, डीसी सोर्स होता है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है, डायफ्राम होता है, डायफ्राम मध्यपट बोलते हैं इसको, chamber, uh, containing carbon particles means एक डीसी सोर्स होगा, स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा, डायफ्राम होगा, चेम्बर, अ, होगा जिसमें क्या होगा, कार्बन पार्टिकल्स होगा। हम आपको डायग्राम दिखाते हैं, फिर नीचे आते हैं, ऊपर आते हैं। देखिए ये कार्बन माइक्रोफोन का डायग्राम है, इसमें आप देख सकते हैं ये आपका स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, ये आपका डीसी सोर्स बैटरी लगा हुआ है, यहाँ पे कार्बन पार्टिकल्स है, यहाँ पे कोन है। तो ये कार्बन माइक्रोफोन का डायग्राम है। कह रहा है when the sound wave incident on the diaphragm, diaphragm जो है, जो मध्यपट है, मध्यपट पे जब जो है साउंड वेव को इंसिडेंट किया जाता है, ठीक है, मध्यपट जो होता है, जो डायफ्राम है उस पर साउंड वेव को जब इंसिडेंट करते हैं, जब देते हैं, it's start vibrating in proportional to, to the air pressure that causes variation in density of carbon particles. देखिए जब जो है साउंड वेव को दिया जाता है डायफ्राम पे तो ये क्या होता है, वाइब्रेटिंग करना स्टार्ट कर देता है। किसके प्रोपोर्शनल में, proportional to the air pressure that causes, air pressure के प्रोपोर्शनल में क्या होता है, ये वाइब्रेट करना डायफ्राम पे जो है वाइब्रेट करना स्टार्ट हो जाता है, जो क्या करता है, causes variation in density of carbon particle, जो क्या करता है, जो कार्बन पार्टिकल्स है उसमें वेरिएशन को करवाता है, और उसके कारण क्या होता है, resulting in generation of electrical energy. और इसके क्या है, कार्बन पार्टिकल में जो वेरिएशन आएगा उसके कारण क्या होगा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है जनरेट करेगा। किसके प्रोपोर्शनल में, in proportional to the change in carbon particle. Carbon particle में जो चेंजिंग आएगा उसके प्रोपोर्शनल में इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जो है जनरेट करेगा। ठीक है, ये कार्बन माइक्रोफोन का डायग्राम है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग इसका मेरिट्स और डिमेरिट की बात कर ले तो कार्बन माइक्रोफोन का क्या मेरिट है, आप देखिए। It amplifies audio frequency signal, ये ऑडियो फ्रीक्वेंसी जो है, ऑडियो मीन्स हो गया साउंड, ये ऑडियो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को क्या करता है, एम्पलीफाई करता है। It's provide low impedance usually 200 ohms, इसमें जो है लो इम्पीडेंस होता है, impedance is just like resistance, इसमें लो रेसिस्टेंस होता है कह सकते हैं, जिसका कितना ओम का होता है, 200 ओम का। It provides almost uniform frequency response, ये जो है यूनिफॉर्म फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स प्रोवाइड करता है, और यूनिफॉर्म फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होगा मीन्स जो है ज़्यादा जो है वेरिएशन नहीं होगा, तो जितना यूनिफॉर्म फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होगा उतना अच्छा माना जाएगा। तो ये यूनिफॉर्म फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ऑलमोस्ट जो है, अ, लमसम प्रोवाइड करता है over the lower audible range. Lower audible range में मीन्स कम फ्रीक्वेंसी पे ये क्या करता है, ऑलमोस्ट, अ, यूनिफॉर्म फ्रीक्वेंसी प्रोवाइड करता है। इट इज हाईली सेंसिटिव, और ये हाईली सेंसिटिव है, ठीक है।
नेक्स्ट है demerit of carbon microphone. Carbon microphone का डिमेरिट क्या है, डिसएडवांटेज क्या है? मेरिट मीन्स एडवांटेज और demerit means disadvantage. A noise hissing sound is appeared at the output due to variation in density of carbon particle. देखिए आउटपुट पे जो है क्या होता है, एक हिसिंग साउंड जो है प्रोड्यूस होता है, अपीयर्ड होता है, मीन्स नॉइज प्रोड्यूस होता है। किसके कारण? कार्बन पार्टिकल के variation in the density of carbon particle. Carbon particle की डेंसिटी में जो वेरिएशन आता है उसके कारण क्या होता है, एक हिसिंग साउंड जो है आउटपुट के पास प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो वो ये नॉइज को थोड़ा प्रोड्यूस करता है, तो ये इसका डिसएडवांटेज हो गया या डिमेरिट्स हो गया। नेक्स्ट है एप्लीकेशन या यूज। एप्लीकेशन या यूज सेम चीज है, कहाँ पे हम लोग यूज करते हैं कार्बन माइक्रोफोन करते हैं। They are widely use in telephone and transmitter. इस कार्बन माइक्रोफोन का जो है हम लोग सबसे ज़्यादा यूज टेलीफोन में करते हैं और ट्रांसमीटर में करते हैं। They have wide industry application too, और इसका यूज जो है रिकॉर्डिंग इंडस्ट्री में भी बहुत ज़्यादा किया जाता है। तो ये आपका कार्बन माइक्रोफोन था। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कैपेसिटेंस माइक्रोफोन। तो ये कार्बन माइक्रोफोन देख लीजिए पहले, इसके बाद हम लोग देखेंगे कैपेसिटेंस माइक्रोफोन। देखिए सेकेंड है capacitance microphone. Capacitance microphone is also known as condenser microphone. Capacitance microphone को कंडेंसर माइक्रोफोन भी कहते हैं। It is invented by E C Wendt at Bell laboratory. E C Wendt के द्वारा जो है ये कैपेसिटेंस माइक्रोफोन का खोज किया गया था। It consist of parallel plate capacitor, DC source and load resistance at the output. देखिए कैपेसिटेंस माइक्रोफोन में क्या-क्या होता है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर होता है, डीसी सोर्स होता है, लोड रेसिस्टेंस होता है आउटपुट के पास, ठीक है। तो हम लोग देख लेते हैं एक बार डायग्राम को। ये आपका कैपेसिटेंस माइक्रोफोन का डायग्राम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये यहाँ से साउंड इनपुट देते हैं, ये फ्रंट एंड बैक प्लेट्स है, दो प्लेट है, यहाँ पे डीसी सोर्स है और यहाँ पे ऑडियो सिग्नल्स है। तो ये आपका कैपेसिटेंस माइक्रोफोन का डायग्राम है, ठीक है। देखिए इसमें क्या-क्या होता है हम लोग देख लिए। Parallel plate capacitor, DC source, load resistance output के पास। The parallel plate capacitor has one fixed plate and another one is variable. Parallel plate capacitor में क्या होगा, एक जो है फिक्स प्लेट होगा और एक प्लेट क्या होगा, वेरिएबल प्लेट होगा, ठीक है। वेरिएबल प्लेट या मूवेबल प्लेट कहिए, ठीक है। एक फिक्स प्लेट होगा और एक मूवेबल प्लेट होगा। The movable plate is facing the input sound pressure. जो मूवेबल प्लेट होता है वहां पे क्या करता है, किया जाता है, इनपुट साउंड प्रेशर को दिया जाता है, ठीक है। इनपुट साउंड प्रेशर को अप्लाई किया जाता है। When the sound signal strike on the front plate of the capacitor. देखिए जब साउंड सिग्नल जो है, जो फ्रंट प्लेट होता है, प्लेट के फ्रंट साइड होता है, वहाँ पे जो है अप्लाई करते हैं साउंड सिग्नल को। When the sound signal strike on the front plate of the capacitor, capacitor का जो फ्रंट प्लेट होता है, जो सामने का प्लेट होता है, उस पर जब साउंड सिग्नल स्ट्राइक करता है, it causes the variation in the plate. ये क्या करता है, प्लेट में जो है वेरिएशन को प्रोड्यूस करता है। That results in the change in capacitance of the capacitor. और वो जो वाइब्रेशन प्रोड्यूस करता है प्लेट में, जिसके कारण क्या होता है, कैपेसिटेंस में चेंजिंग आता है, कैपेसिटर के कैपेसिटेंस में चेंजिंग आता है, ठीक है। Which is in a series with the DC source. जो क्या होता है, जो चेंजिंग आता है कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस में कैपेसिटर के, वो किसके सीरीज में होता है, वो डीसी सोर्स के सीरीज में होता है। Thus we get an electrical signal. और इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल को आउटपुट के पास, at the output of the microphone मिलता है in proportional with the sound input. जिस तरह, जिस तरह का साउंड इनपुट आप करते हैं, जिस इंटेंसिटी से, उस तरह से इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो है आउटपुट पे प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कैपेसिटेंस माइक्रोफोन का डायग्राम है। नेक्स्ट है merits of carbon microphone. Carbon microphone का क्या मेरिट्स है, मेरिट या एडवांटेज आपसे पूछे तो सेम चीज लिखना है। It also provides uniform frequency response. देखिए ये, ये जो है कैपेसिटेंस माइक्रोफोन, इससे पहले हम लोग देखे का कॉप कैपेसिटेंस माइक्रोफोन में तो क्या कर रहा है, इट यूनिफॉर्म फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होता है। तो इसमें हम लोग देखें यूनिफॉर्म फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होता है। उसी तरह हम लोग कार्बन माइक्रोफोन में भी क्या देखें, लोअर फ्रीक्वेंसी रेंज पे जो है इसका फ्रीक्वेंसी रेंज ये क्या होता है, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स यूनिफॉर्म होता है। इसमें भी फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स क्या होता है, फ्रीक्वेंसी रेंज क्या होता है, यूनिफॉर्म होता है कैपेसिटेंस माइक्रोफोन में। It can also work for powerful sound wave, ये पावरफुल साउंड वेव के लिए भी काम करता है। नेक्स्ट है डिमेरिट्स या डिसएडवांटेज बोलिए of capacitance microphone. A DC source is required for it. Capacitance microphone के लिए एक डीसी सोर्स की आवश्यकता पड़ती है, तो ये इसका एक डिसएडवांटेज हो गया। इट हैज हाई इंपीडेंस, और इसका इंपीडेंस क्या होता है, हाई होता है। नेक्स्ट है एप्लीकेशन की हम लोग बात कर ले तो कैपेसिटेंस माइक्रोफोन का जो है यूज किया जाता है, it is widely use in laboratory to pick up sound wave to be measured. ठीक है, इसका जो है कैपेसिटेंस माइक्रोफोन का लेबोरेटरी में सबसे, लैब में सबसे ज़्यादा यूज करता है साउंड वेव को पिक करने के लिए, जिसको मेजर करना है। ठीक है, जिसको मेजर करना है उस साउंड वेव को पिक करने के लिए लेबोरेटरी में हम लोग लैब में सबसे ज़्यादा कैपेसिटेंस माइक्रोफोन का यूज करते हैं। नेक्स्ट अगला है moving coil microphone. Moving coil microphone नाम से के लिए है moving coil microphone. Moving coil microphone is also known as dynamic microphone. इसको हम लोग डायनेमिक माइक्रोफोन भी बोलते हैं मूविंग कॉइल माइक्रोफोन को। It consist of cylindrical magnet, voice coil on diaphragm and diaphragm.
इसमें क्या होता है, मूविंग कॉइल माइक्रोफोन में सिलेंड्रिकल मैग्नेट होता है, वॉइस कॉइल, कॉइल होता है और डायफ्राम होता है। It's, it works on the principle of electromagnetic induction. ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है, तो मूविंग कॉइल माइक्रोफोन जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे काम करता है। अब इसका डायग्राम पहले एक बार देख लीजिए। ये जो है मूविंग कॉइल माइक्रोफोन का डायग्राम है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कॉइल हो गया, यहाँ पे कैसिंग है, यहाँ ऑडियो आउटपुट सिग्नल है, ऊपर में आप देख सकते हैं यहाँ पे साउंड सिग्नल अप्लाई करेंगे, ये आपका डायफ्राम हो गया, ठीक है, मध्यपट, यहाँ पे ये आपका मैग्नेट हो गया, ठीक है। तो ये मूविंग कॉइल माइक्रोफोन का डायग्राम है। चलिए इसका हम देखते हैं कैसे ये काम करता है। तो हम लोग क्या देखें, ये जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन प्रिंसिपल पे काम करता है। Moving coil microphone electromagnetic induction principle पे काम करता है। When the incident sound wave strike on the diaphragm, जब जो है साउंड वेव को जो है, जो इंसिडेंट साउंड वेव है, जो जिसको साउंड वेव को जब हम लोग अप्लाई करते हैं, देते हैं डायफ्राम पे, it causes diaphragm to vibrate. ये क्या करता है, जो डायफ्राम है वो क्या करता है, वाइब्रेट करना शुरू कर देता है जब साउंड वेव आप अप्लाई करते हैं तो। That result in the movement of coil in the magnetic field which produces electromagnetic force. और ये जो डायफ्राम जब वाइब्रेट करने लगता है, जिसके कारण क्या होता है, मोमेंट कॉइल में जो है मोमेंट आता है, ठीक है, result in the movement of the coil in the magnetic field. Magnetic field में क्या होता है, कॉइल में मोमेंट आता है, जो क्या करता है, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। Hence we get at the output load an electrical signal which is in accordance with the input sound wave. और आउटपुट लोड के पास क्या होता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल मिलता है, किसके अकॉर्डेंस में, इनपुट साउंड वेव। जिस तरह से आप साउंड वेव को अप्लाई करते हैं, जैसा अप्लाई करते हैं उस तरह से क्या है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो है लोड के पास, आउटपुट के पास प्रोड्यूस होता है। ये डायग्राम हो गया मूविंग कॉइल माइक्रोफोन का। नेक्स्ट हम लोग मेरिट्स की बात कर ले या एडवांटेज की बात कर ले मूविंग कॉइल माइक्रोफोन का। It is highly sensitive microphone. ये क्या है, हाईली सेंसिटिव माइक्रोफोन है। It has uniform frequency range, इसका भी फ्रीक्वेंसी रेंज क्या होता है, यूनिफॉर्म होता है। It can be use at higher temperature, higher temperature means ज़्यादा टेम्परेचर पे भी हम लोग इसका यूज करते हैं। It does not require external source for it operation, और इसमें देखिए एक्सटर्नल सोर्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मीन्स डीसी सोर्स बैटरी की आवश्यकता जो है मूविंग कॉइल माइक्रोफोन में नहीं पड़ता है। नेक्स्ट है डिमेरिट्स ऑफ माइक्रोफोन, डिमेरिट्स या disadvantage. It has low impedance, इसका इम्पीडेंस क्या होता है, लो होता है। एप्लीकेशन की बात करें तो मूविंग कॉइल माइक्रोफोन का वाइडली यूज किया जाता है पब्लिक मीटिंग में और ब्रॉडकास्टिंग के लिए, ठीक है। ब्रॉडकास्टिंग के लिए या पब्लिक मीटिंग में सबसे ज़्यादा मूविंग कॉइल माइक्रोफोन का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है पीजो इलेक्ट्रिक माइक्रोफोन।
Piezo electric microphone is also known as crystal microphone. Piezo electric microphone को हम लोग क्रिस्टल माइक्रोफोन के नाम से भी जानते हैं। It works on the principle of piezo electric effect. ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है? तो पीजो इलेक्ट्रिक माइक्रोफोन जो है पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे काम करता है। Under some mechanical pressure it exhibits voltage. क्या होता है, जब मैकेनिकल प्रेशर दिया जाता है, ठीक है, पीजो इलेक्ट्रिक माइक्रोफोन, तो ये क्या करता है, ये वोल्टेज को प्रोड्यूस करता है। The vibration और oscillation of pressure produces corresponding electrical signal. जो वाइब्रेशन या ऑसिलेशन होता है, ठीक है, और प्रेशर, प्रेशर का जो है, जब हम लोग प्रेशर देते हैं तो उसके कारण क्या होगा, वाइब्रेशन या ऑसिलेशन प्रोड्यूस होगा, ठीक है, ऑसिलेशन प्रोड्यूस होगा और वो क्या करेगा, करस्पॉन्डिंगली इलेक्ट्रिकल सिग्नल को प्रोड्यूस करेगा। It consist of fine crystal that is placed in between electrodes. Electrodes के बीच में क्या होता है, फाइन क्रिस्टल होता है, ठीक है। पहले आप देख लीजिए यहाँ पे डायग्राम, यहाँ पे देखिए, ये देखिए दो इलेक्ट्रोड्स है और इसके बीच में जो है यहाँ पे फाइन क्रिस्टल है, यहाँ पे ऑडियो सिग्नल आउटपुट है। पीजो इलेक्ट्रिक माइक्रोफोन का diagram. When a sound pressure strikes on the electrodes, electrodes पे जो है जब साउंड प्रेशर को दिया जाता है, ठीक है, the crystal starts vibrating according to the sound pressure. जब जो है साउंड प्रेशर को जो है दिया जाता है इलेक्ट्रोड्स पे, तो क्रिस्टल जो है वो क्या करता है, वाइब्रेट करना स्टार्ट कर देता है according to the sound pressure. जिस हिसाब से आप साउंड प्रेशर दे रहे हैं उस हिसाब से क्या होता है, ये क्रिस्टल जो है वाइब्रेट करना स्टार्ट कर, कर देता है। Consequently an electrical audio signal is generated. और ये क्या होता है, क्रिस्टल जो वाइब्रेट करता है वो क्या करता है, वो कंसिक्वेंटली जो है वाइब्रेट करते करते वो क्या करता है, इलेक्ट्रिकल ऑडियो सिग्नल को जनरेट करता है। और इस तरह से जो है हम लोग इलेक्ट्रिकल सिग्नल को प्राप्त करते हैं। In this way we get the audio output signal in the form of electrical signal. और इस तरह से हम लोग को ऑडियो आउटपुट सिग्नल मिलता है किसके फॉर्म में, इलेक्ट्रिकल सिग्नल के फॉर्म में। ये देखिए ऊपर में साउंड इनपुट है, ऑडियो सिग्नल आउटपुट है लेफ्ट साइड में, यहाँ पे क्रिस्टल है, दो इलेक्ट्रोड्स के बीच में क्रिस्टल है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है merits of piezo electric microphone. Piezo electric microphone की अगर हम लोग मेरिट्स या एडवांटेज की बात कर ले, it is among light category of microphone. ये क्या होता है, लाइट कैटेगरी होता है, ठीक है। इट हैज हाई इंपिडेंस, इसका इंपिडेंस क्या होता है, हाई होता है। It provide uniform frequency response, इसका भी जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होता है वो क्या होता है, यूनिफॉर्म होता है। External source is not required for its operation, इसमें भी जो है पीजो इलेक्ट्रिक माइक्रोफोन में एक्सटर्नल सोर्स की आवश्यकता नहीं पड़ती है, मीन्स वोल्टेज सोर्स की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अगर हम लोग डिमेरिट्स की बात कर ले या डिसएडवांटेज की बात कर ले, it requires high gain power audio power amplifier. इसमें क्या हो गया, high gain audio power amplifier चाहिए पीजो इलेक्ट्रिक माइक्रोफोन में। It can not be use at high temperature, और इसका यूज जो है हाई टेम्परेचर पे हम लोग नहीं कर सकते हैं।
एप्लीकेशन की बात कर ले, it is usually use in public meeting. Piezo electric microphone का यूज कहाँ पे किया जाता है? पब्लिक मीटिंग में किया जाता है, टेप रिकॉर्डर्स में किया जाता है और भी बाकी जगह पे किया जाता है। तो इस वीडियो में हम लोग देखें माइक्रोफोन क्या होता है और उसके टाइप्स को देखें। तो माइक्रोफोन क्या है, एक जो है आपका ट्रांसड्यूसर है या इलेक्ट्रिकल डिवाइस है जो साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ठीक है, सिंपल आप देखते हैं कहीं पे मीटिंग हो रहा है, जो माइक होता है तीन चीज़ का बहुत बड़ा रोल होता है। कोई मीटिंग में या कहीं पे आप भाषण दे रहे हैं या तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो है एक माइक होता है, ठीक है, माइक जिसको हम लोग माइक्रोफोन बोलते हैं। एक जगह जो है आपका एम्पलीफायर लगा रहता है, ठीक है, और लास्ट में क्या होता है, लाउड स्पीकर रहता है। हम किसी शादी फंक्शन का ही बात कर लेते हैं तो यहाँ पे क्या है, एक लाउड स्पीकर है। सपोज कीजिए कोई गायक है, गाना गा रहा है, तो कैसे कैसे प्रोसेस होता है। यहाँ पे ये माइक्रोफोन हो गया, माइक्रोफोन हो गया, माइक्रोफोन, यहाँ पे एक एम्पलीफायर लगा रहता है, ठीक है, और लास्ट में लाउड स्पीकर होता है जिसमें, तो ये जो माइक्रोफोन है यहाँ पे क्या होगा, इनपुट हम लोग देते हैं, जो गायक है वो गाना गाएगा, तो इनपुट जो देगा वो क्या होगा, साउंड सिग्नल देगा। साउंड हम लोग गाते हैं और साउंड सिग्नल को क्या करेगा, ये जो माइक्रोफोन है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा, और इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके क्या करेगा, ये एम्पलीफायर को देगा, ठीक है, एम्पलीफायर को देगा। एम्पलीफायर क्या करेगा, जो वीक सिग्नल है उसको स्ट्रॉन्ग सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा। मीन्स इसका जो है हम लोग जब बोलते हैं तो उसका क्या होगा, साउंड कम होगा। ये एम्पलीफायर क्या करेगा, एम्पलीफाई करके, ठीक है, और फिर जो है ये लाउड स्पीकर को दे देगा। तो देखते हैं लास्ट में जो है लाउड स्पीकर लगा रहता है, और लाउड स्पीकर का क्या काम है, लाउड स्पीकर का काम है जो ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल आया उसको फिर साउंड सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा। तो माइक्रोफोन और लाउड स्पीकर का जस्ट अपोजिट काम है। माइक्रोफोन क्या करता है, साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, और लाउड स्पीकर क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को साउंड एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग माइक्रोफोन के बारे में पढ़े। Thank you for watching this video, thank you so much.